इस लेक्चर में हम लोग न्याय के भाग तीन पे चर्चा करना चाहेंगे। इससे पहले हम लोगों ने प्रक्रियात्मक न्याय और तात्विक न्याय, प्रोसीजर और सब्सटैंटिव Justice के बीच में डिफरेंस को देखा था। इस भाग में हम लोग जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांत, जिसे कि धन के पुनर्वितरण का सिद्धांत भी कहा जाता है, इसे रॉल्स का न्याय सिद्धांत भी कहा जाता है और इसे जॉन रॉल्स का उदार समतावादी न्याय का सिद्धांत भी कहा जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। अक्सर बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, सिविल सर्विसेज में भी इसके ऊपर प्रश्न पूछ लिया जाता है। देखिए, जॉन रॉल्स एक अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट थे और इन्होंने 1971 में एक बुक लिखा था, the theory of Justice, और इसके अंतर्गत उन्होंने ये समझाने की कोशिश की थी कि किस प्रकार से एक बेहतरीन समाज में, एक बेस्ट सोसाइटी में इंसानों के लिए बहुत सारे सद्गुण की आवश्यकता होती है, बहुत सारे सद्गुण अपेक्षित होते हैं और इनका कहना था कि उसमें न्याय का सिद्धांत सबसे महत्वपूर्ण है। यदि किसी भी समाज में न्याय नहीं है तो आप अधिकार दे दीजिए, आप स्वतंत्रता दे दीजिए, लेकिन यदि अधिकार, स्वतंत्रता और कर्तव्यों के रहते हुए उन लोगों के बीच में न्याय स्थापित नहीं है तो किसी भी प्रकार का सामाजिक संतुलन बनाना बहुत मुश्किल है। जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांत को देखिए, सामाजिक न्याय संबंधी उदारवादी समतावादी सिद्धांत भी कहा जाता है, liberal egalitarian theory of social justice of John Rawls भी कहा जाता है। इन्होंने ही धन के पुनर्वितरण का भी सिद्धांत दिया था, तो इस पे कंफ्यूज मत होइएगा। यदि धन के पुनर्वितरण आपसे पूछा जाए या जॉन रॉल्स का उदार समतावादी सिद्धांत पूछा जाए या सीधे तौर पे आपसे जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत पूछा जाए तो आपने इन्हीं चीज़ों को समझना है और इलेबोरेट करना है। देखिए, जॉन रॉल्स का कहना था कि न्याय की जो मेन प्रॉब्लम है, जो न्याय की मुख्य समस्या, मैं थोड़ा सा सजेस्ट कर दूं, इन्होंने 1971 में एक बुक लिखा था the theory of Justice, और उसके माध्यम से इन्होंने किसी भी एक बेहतरीन समाज में न्याय को किस प्रकार से स्थापित किया जा सकता है, उसकी क्या प्रक्रिया होनी चाहिए, किस तरीके से सभी लोगों को एक्सेप्ट हो जाए वो प्रोसेस, उसके बारे में भी डिस्कस किया था। और जॉन रॉल्स का कहना था कि देखिए, न्याय का मुख्य काम है प्राथमिक वस्तुओं का वितरण, distribution of primary goods. Distribution of primary goods का मतलब था कि जितनी भी सुविधाएं हैं, अवसर है, अधिकार है, मूल्यवान वस्तुएं हैं, उनका डिस्ट्रीब्यूशन इक्वली होना चाहिए। और जॉन रॉल्स ने, जैसा कि मैंने पीछे अभी जिक्र किया था कि जॉन रॉल्स ने अपने न्याय के सिद्धांत को प्योर प्रोसीजरल Justice की संज्ञा दी थी। देखिए, समकालीन उदारवादी चिंतन के अंतर्गत जब प्रोग्रेस वर्सेस Justice के डिबेट की बात आती है, यानी प्रगति बनाम न्याय के विवाद की बात आती है, जहां हेयक ने प्रोग्रेस का साथ दिया था, वहीं जॉन रॉल्स ने प्रगति के साथ साथ न्याय का भी साथ दिया। जॉन रॉल्स ने जो बुक लिखी थी तो थ्योरी ऑफ Justice 1971, उसके अंदर यह तर्क दिया था कि एक बेहतरीन समाज के अंदर बहुत सारे सद्गुण, वर्च्यूज रिक्वायर्ड होते हैं, प्री रिक्विजिट होते हैं, अपेक्षित होते हैं, और उसमें न्याय का सिद्धांत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है। न्याय एक बेहतरीन समाज की आवश्यक शर्त है, परंतु पर्याप्त नहीं है। Justice is a necessity of any society but is not a sufficient condition. इसके अलावा भी बहुत सारे नैतिक गुणों की एक समाज में प्रधानता होती है। और जॉन रॉल्स की देखिए पुस्तक उन दिनों प्रकाशित हुई थी जब वैश्विक स्तर पर उदारवाद एक संकट के दौर से गुजर रहा था और अमेरिका में जितने भी ब्लैक लोग हैं, अश्वेत लोग हैं, वो अपने नागरिक अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे थे। वहाँ पर एक सिविल वॉर छिड़ा हुआ था। वहीं दूसरी ओर वियतनाम के अंदर, वियतनाम के विरुद्ध जो अमेरिका युद्ध लड़ रहा था, उसमें भी अमेरिका को बहुत ज़्यादा झटका लगा था और उससे भी उदारवाद की साख बहुत गिरी थी। और उसी दौरान बहुत सारे विकासशील देशों में, जो तीसरी दुनिया के देश हैं, उनमें भी उदार लोकतंत्र बहुत लड़खड़ा रहा था, स्टेबल नहीं हो पा रहा था। और इन देशों में बहुत सारी समस्याओं ने जन्म ले लिया था, जिसमें बेरोजगारी, मुद्रास्फीति, असंतोष, इस तरीके के बहुत सारी समस्याएं चल रही थी। और ऐसी स्थिति में पूरे वैश्विक स्तर पर न्याय के एक ऐसे सिद्धांत की जरूरत थी जो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी के साथ साथ इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, राजनीतिक लोकतंत्र के साथ साथ आर्थिक लोकतंत्र भी उपलब्ध कराए। और जॉन रॉल्स ने इसी समस्या के समाधान के लिए देखिए न्याय के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था अपनी पुस्तक के अंदर। देखिए, जॉन रॉल्स ने न्याय का सिद्धांत प्रस्तुत करते समय एक और इमैनुअल कांट का विवेकवाद, ये विवेकवाद का जो सिद्धांत है वो इमैनुअल कांट ने दिया था। तो जॉन रॉल्स ने कांट के विवेकवाद का सहारा लेते हुए कहा कि व्यक्ति स्वयं में साध्य है। देखिए, साध्य का मतलब होता है मैन इटसेल्फ एन एंड। व्यक्ति स्वयं में साध्य है, व्यक्ति स्वयं में अपने आप एक उद्देश्य है और राज्य उसका साधन है। यानी व्यक्ति बेहतर जीवन जी सके यही व्यक्ति का साध्य है, और राज्य व्यक्ति को सुरक्षा दे सके, बेहतरीन जीवन दे सके, सामाजिक सुरक्षा दे सके, इसलिए राज्य साधन है। ठीक इसी तरफ, इसी तरह जॉन लॉक ने प्राकृतिक अवस्था और सामाजिक समझौते की प्रक्रिया का सहारा लिया था। देखिए, जॉन रॉल्स का मानना था कि न्याय की जो मेन प्रॉब्लम है वो प्राथमिक वस्तुओं के न्यायपूर्ण वितरण की है।
The main problem of justice is to distribution, the just distribution of primary goods among all citizens. देखिए, जॉन रॉल्स ने कहा था कि न्याय की जो मुख्य समस्या है वो है प्राथमिक वस्तुओं के न्यायपूर्ण वितरण की। और यहाँ पर प्राथमिक वस्तुओं से अभिप्राय है, दोबारा दोहरा रहा हूँ, अधिकार और स्वतंत्रताएं, शक्तियां और अवसर, आय और संपदा यानी इनकम और प्रॉपर्टी, और जितने भी वो सभी साधन जिससे व्यक्ति एक गरिमामय जीवन, एक डिग्निफाइड लाइफ को लीड कर सकता है, उन सभी अवसरों का, मूल्यों का, अधिकारों का, स्वतंत्रताओं का लोगों के बीच में न्यायपूर्ण वितरण किया जाए। और इसी न्यायपूर्ण वितरण को जॉन रॉल्स ने प्योर प्रोसीजरल जस्टिस, शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय की संज्ञा दी थी, जिसमें प्रगति पर भी ध्यान दिया गया, सामाजिक न्याय पर भी ध्यान दिया गया, और इसके माध्यम से इन्होंने कहीं ना कहीं तात्विक न्याय यानी सामाजिक आर्थिक न्याय की स्थापना करने की भी कोशिश की थी। देखिए, जॉन रॉल्स ने अपने पूरे विचारों में व्यक्ति की गरिमा को, डिग्निटी ऑफ ह्यूमन को अपने न्याय प्रणाली का केंद्र बिंदु माना था। और जॉन रॉल्स ने उपयोगितावादी सिद्धांत का खंडन करते हुए कहा था कि अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख का हिसाब लगाते वक्त यह नहीं देखा जाता कि उससे किसी भी एक व्यक्ति को कितनी क्षति हो सकती है। देखिए, मैं थोड़ा सा जिक्र करना चाहूंगा उपयोगितावादी सिद्धांत का। पॉलिटिकल थ्योरी के अंदर उपयोगितावाद वह विचारधारा है जो बेंथम ने दिया था, और बेंथम और जेम्स मिल का कहना था कि वो काम किया जाना चाहिए जिससे अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो, greatest happiness of the greatest number. इस कोटेशन को याद रखिएगा। अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख की बात आते ही आपका ध्यान उपयोगितावाद की तरफ जाना चाहिए, जिसका कहना था कि किसी भी काम को यदि आप देखना चाहते हैं कि कौन सा काम किया जाना चाहिए और कौन सा काम नहीं किया जाना चाहिए, तो सबसे पहले आप ये देखिए कि उस काम को करने से व्यक्ति को अधिकतम सुख मिलता है या नहीं मिलता। यदि किसी काम को करने से अधिकतम सुख मिलता है तो वो किए जाने योग्य है, अदरवाइज उस काम को छोड़ा जा सकता है। यहां पर जॉन रॉल्स कहता है ये कहना गलत है कि केवल उपयोगिता को देख के ही काम करने का निर्णय लिया जाए, यानी अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख लगाया जाए, तो उसमें यह भी हो सकता है कि कोई एक विशेष अपनी शक्ति का इस्तेमाल करते हुए बहुसंख्या लोगों का या बहुत सारे कमज़ोर लोगों का नुकसान पहुंचा सके। इसलिए संभावना है कि कुछ लोगों को दास बना लिया जाए, उनका जीवन बर्बाद कर दिया जाए, उनका शोषण किया जाए। इसलिए रॉल्स का कहना था, ये कोटेशन भी याद रखिएगा, बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स में पूछी जाती है कि किसने कहा था ये बात।
जॉन रॉल्स का कहना था कि सुखी लोगों के सुख को कितना ही क्यों ना बढ़ा दिया जाए, आज यदि जो सुख लोग हैं, सुखी लोग हैं, उनके सुखों को आप कितना ही क्यों ना बढ़ा दो, उससे आप दुखी लोगों के दुख का हिसाब बराबर या उनके दुखों को कम नहीं कर सकते। इसलिए न्याय की प्राथमिकता को निश्चित करने के बाद जॉन रॉल्स ने न्याय के तीन प्रकारों में भेद किया था, जैसा कि मैंने अभी पीछे जिक्र किया। उसका कहना था कि न्याय में तीन तरह के भेद दिखाई देते हैं। एक होता है पूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय, दूसरा होता है अपूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय और तीसरा होता है शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय, यानी complete procedural justice, incomplete procedural justice और प्योर प्रोसीजरल Justice. और इन्हीं तीनों प्रकार के न्याय में भेद अभी मैंने पीछे के लेक्चर में भी जिक्र किया था, एक बार जल्दी से जिक्र कर देता हूं। देखिए, जॉन रॉल्स का कहना था कि जो पूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय है वो केवल निष्पक्ष प्रक्रिया पर जोर देता है, निष्पक्षता पर जोर देता है, और जो अपूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय है वो कुछ खास प्रकार के मानदंडों पर, मानकों पर बल देता है, और शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय निष्पक्ष प्रक्रिया पर भी बल देता है और मानदंडों को भी अपनाने पर जोर देता है। इसी के साथ ही जो पूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय है वो केवल योग्यता पर बल देता है और अपूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय आवश्यकता पर बल देता है, और ठीक इसके विपरीत जो पूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय है वो योग्यता पर भी बल देता है और वो आवश्यकता पर भी बल देता है। इसके आगे बढ़ते हैं। तीसरा डिफरेंस उन्होंने किया था कि जो पूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय है वो केवल प्रगति पर यानी आर्थिक विकास पर फोकस करता है, और जो अपूर्ण प्रक्रियात्मक न्याय है वो सामाजिक न्याय पर बल देता है, सामाजिक आर्थिक न्याय पर बल देता है, और जो प्योर प्रोसीजरल Justice है यानी शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय वो प्रगति पर भी जोर देता है और वो न्याय पर भी जोर देता है और दोनों के मध्य संतुलन की स्थापना पर जोर देता है। अब मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। जॉन रॉल्स ने जो न्याय का सिद्धांत प्रस्तुत किया था उसमें उसकी तर्क पद्धति क्या थी, उसका जो आर्गुमेंट था, उसका मेथड क्या था। देखिए ध्यान से सुनिएगा। जॉन रॉल्स ने सामाजिक समझौते की प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हुए या इसकी तर्क प्रणाली का इस्तेमाल करते हुए एक अन्वेषणात्मक युक्ति, एक ह्यूरिस्टिक डिवाइस का प्रयोग किया था, जिसके अंतर्गत उसने कल्पना की थी कि यदि व्यक्तियों को यानी हम सभी लोगों को हमारी वर्तमान सामाजिक आर्थिक समस्याओं से, परिस्थितियों से बिल्कुल अनभिज्ञ परे कर दिया जाए और समाज में जो भेदभाव मौजूद है हम उससे भी अनजान हो, तो हम किस प्रकार से एक भावी समाज में अपने हितों की अधिकतम अभिवृद्धि या हितों की अधिकतम वृद्धि कर पाएंगे। इसके लिए सामाजिक जीवन के नियमों और संस्थाओं का निर्माण हम किस प्रकार से करेंगे, इस विचार को आगे बढ़ाते हुए जॉन रॉल्स ने काल्पनिक स्थिति की कल्पना की थी और उस काल्पनिक स्थिति को, यानी उस काल्पनिक प्राकृतिक अवस्था की स्थिति को जॉन रॉल्स ने मूल स्थिति, ओरिजिनल पोजीशन, मूल स्थिति, ओरिजिनल पोजीशन का नाम दिया था। देखिए, आप यूं समझिए, जॉन रॉल्स का कहना था कि यदि हमें किसी भी समाज में न्याय को स्थापित करना है और मान लीजिए कि हम अपनी आवश्यकताओं को नहीं जानते, समाज में किन बातों को लेके हमारा मतभेद है हम उनको भी नहीं जानते, समाज में किस प्रकार का सोशल डिस्क्रिमिनेशन है हम उसको भी नहीं जानते, और इतना सीधे होने के बाद, इतना नोबल सेवेज होने के बाद, सभ्य इंसान होने के बाद यदि हम न्याय की स्थापना करते हैं तो उसने कल्पना की थी कि हम सभी लोग एक अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठे हैं और एक ऐसे भावी समाज का निर्माण करना चाहते हैं जहां सामाजिक न्याय हो, जहां शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय हो, जहां प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ खुद को जुड़ा हुआ महसूस करे। तो उसने एक अन्वेषणात्मक पद्धति के माध्यम से कल्पना की कि हम सभी, देखिए इस सिद्धांत को समझते वक्त खुद के ऊपर इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करना ताकि थ्योरी आपको बहुत आसानी से समझ आ जाएगी। उसका कहना था कि यदि हम सभी लोगों को एक ओरिजिनल पोजीशन में बिठा दिया जाए, एक अज्ञान के पर्दे के पीछे, यानी हम नहीं जानते कि भावी समाज के निर्माण के पश्चात क्या स्थिति होगी, और उस अनभिज्ञता में, उस अनजानेपन में भी यदि हम बैठ के कुछ न्याय के नियमों की कल्पना करें, यानी उस अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठते हुए हम एक काल्पनिक स्थिति करते हैं जिसमें सभी लोग, यानी हम सभी लोग अपनी आवश्यकताओं को लेके, अपने इंटरेस्ट, अपनी क्वालिफिकेशंस यानी योग्यताओं को लेके और अपनी इफिशियंसी, कुशलता को लेके पूरी तरीके से अनजान है, और हम ये भी नहीं जानते कि समाज में वो कौन-कौन सी बातें हैं जो संघर्ष को जन्म देती है। परंतु अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठने पर भी हम सभी लोगों पर कुछ आवश्यक प्रतिबंध अवश्य होंगे और ये आवश्यक प्रतिबंध रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस नैतिकता के विचार से जुड़े हुए होंगे। देखिए, जॉन रॉल्स ने मूल स्थिति, मूल स्थिति की बात करूं तो एक चीज हमेशा याद रखिएगा, अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठा हुआ व्यक्ति का समूह जो न्याय की स्थापना करना चाहता है एक भावी समाज में, और वो बहुत सीधा है, भोला है और बहुत सारी चीजों से अनभिज्ञ है। तो जॉन रॉल्स का कहना था कि उस मूल स्थिति में भी जिन मनुष्यों ने कल्पना की है वो एक विवेकशील है, यानी उनमें मान दिमाग है और वो न्याय के नियमों का पता लगाने के लिए आपस में इकट्ठे हुए हैं, और उन्हें अर्थशास्त्र का भी ज्ञान है थोड़ा बहुत, उन्हें मनोविज्ञान का भी आरंभिक ज्ञान है और उन्हें न्याय का भी बोध है।
वे ईगोइस्टिक हैं बट एनवियस नहीं है, जेलसी नहीं है, ईर्ष्यालु नहीं है, और वे अपनी स्वार्थ भावना पर यानी अपने स्वार्थ की भावना पर एक अंकुश रखने की कोशिश करते हैं। देखिए, समझाना ये चाह रहा हूँ कि जॉन रॉल्स ने अपने न्याय के सिद्धांत के माध्यम से सभी लोगों को नोबल सेवेज की संज्ञा देते हुए कहा कि वो सभी एक मूल स्थिति में बैठे हुए हैं और सामाजिक समझौते की प्रक्रिया के माध्यम से भावी समाज में न्याय की स्थापना करना चाहते हैं और भावी समाज में न्याय की स्थापना करते वक्त वो न्याय के तीन मूलभूत सिद्धांतों को सर्वसहमति से स्वीकार करेंगे ताकि किसी भी प्रकार का विवाद भविष्य में जन्म ना ले। तो उसका कहना था कि जो न्याय के तीन मूलभूत सिद्धांत है उसमें पहला सिद्धांत होगा principle of fair equal equality, principle of fair equality या principle of fair equal liberty, समान स्वतंत्रता का सिद्धांत। और दूसरे सिद्धांत की उसने बात की थी सोशल एंड इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज, और तीसरे सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज के अंदर ही उसने एक बात की थी भेदमूलक न्याय की, और दूसरे सिद्धांत की बात की थी अवसरों के उचित समानता की। देखिए, जॉन रॉल्स का मानना था कि एक ऐसी स्थिति में मनुष्य, जब हम मूल स्थिति में बैठे हैं और हमको नहीं पता कि पर्दे के पीछे क्या है, यानी भविष्य के गर्भ में क्या है, आज हम न्याय के कुछ पैरामीटर्स तय कर रहे हैं, कुछ सिद्धांत बना रहे हैं, और हो सकता है कल को आपस में हम लोगों को कुछ आपसी विवाद हो, और ऐसे में हम न्याय के ऐसे नियमों को स्वीकार करने की कोशिश करेंगे जिसमें प्रत्येक मनुष्य न्यूनतम जोखिम उठाने के लिए सहमत होगा, और ऐसे नियम बनाने की कोशिश करेंगे जिसमें हीनतम स्थिति यानी लीस्ट एडवांटेज पीपल का भी भला होने की ज़्यादा से ज़्यादा गुंजाइश हो, यानी हीनतम स्थिति वाले व्यक्ति का भी अधिकतम लाभ सुनिश्चित हो। देखिए, आप मान लीजिए आप मूल स्थिति में बैठे हैं, अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठे हुए हैं आप सब, और न्याय के इन तीन सिद्धांतों के आधार पर आप न्याय को स्थापित करना चाहते हैं, तो हो सकता है कल को आप लोगों के बीच में मैं ही हाशिए पर आ जाऊं। तो मैं भी कुछ ऐसे नियमों को स्थापित करना चाहूंगा कि यदि मैं कमजोर स्थिति में रह जाता हूं किसी भी सामाजिक कारण से, तो मेरा भी अधिक से अधिक लाभ होना सुनिश्चित हो। इसी को जॉन रॉल्स ने कहा था कि न्याय के कुछ ऐसे नियमों को स्वीकार किया जाएगा जो सर्वसहमत होंगे और इन्हें ही न्याय के मूलभूत सिद्धांत कहा जा सकता है। देखिए, जॉन रॉल्स के अनुसार मूल स्थिति में अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठे हुए सभी वार्ताकार यानी हम सभी कोई जोखिम उठाने को तैयार नहीं होंगे, क्योंकि हो सकता है हम में से प्रत्येक व्यक्ति को डर होगा कि वास्तविक स्थिति आने पर यानी भविष्य में जब न्याय स्थापित हो जाए तो स्वयं हम खुद को हीनतम स्थिति में पा सकते हैं। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति यह मांग करेगा कि जो हीनतम स्थिति में है उसके लिए भी अधिकतम लाभ सुनिश्चित किया जाए। Greatest benefit of the least advantage should be सिक्योर। इसी प्रकार स्वयं को संभावित हीनतम स्थिति में कल्पना कर अधिकतम लाभ के लिए जब सभी लोग न्याय के लिए आगे बढ़ेंगे तो वो न्याय के निम्नलिखित नियमों को स्वीकार करेंगे। सबसे पहला उन्होंने कहा था समान स्वतंत्रता का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इक्वल लिबर्टी, यानी प्रत्येक व्यक्ति को समान स्वतंत्रता का अधिकार दिया जाना बहुत आवश्यक है। इसमें रॉल्स ने नागरिक और राजनीतिक स्वतंत्रता को भी सम्मिलित किया था। देखिए, यदि आपको भाषण और अभिव्यक्ति का अधिकार ना हो, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार ना हो, शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाने का अधिकार ना हो, कानून के समान संरक्षण का अधिकार ना हो या कानून के समक्ष समानता का अधिकार ना हो, तो स्वतंत्रता का कोई महत्व नहीं रह जाता। दूसरा उसने कहा था कि कुछ सामाजिक और आर्थिक विषमताएं भी समाज में होंगी और सामाजिक और आर्थिक विषमताओं को इस प्रकार से व्यवस्थित किया जाएगा जिसमें सबसे पहले भेदमूलक सिद्धांत यानी भेदमूलक न्याय को ध्यान में रखा जाएगा। इसे जॉन रॉल्स ने देखिए क्षतिपूर्ति का नियम कहा था, प्रिंसिपल ऑफ रिड्रेसल भी कहा था। भेदमूलक सिद्धांत या भेदमूलक न्याय का सिद्धांत ये मांग करता है कि प्राथमिक वस्तुओं के समान वितरण में किसी भी तरह की यदि छूट दी जाती है तो उसे तभी उचित ठहराया जा सकता है जब ये सिद्ध किया जा सके कि उस सार्वजनिक नीति से, उस छूट से, उस रियायत से जो कमज़ोर व्यक्ति है, जो हीनतम स्थिति वाला व्यक्ति है, उसका भी अधिकतम लाभ सुनिश्चित होगा। यानी हम सरकार की किसी भी ऐसी सार्वजनिक नीति का समर्थन कर सकते हैं बशर्त यदि वो सार्वजनिक नीति, सोशल पॉलिसी समाज के कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति का भी अधिक से अधिक भला सुनिश्चित करती हो। हाशिए पर बैठे व्यक्ति को भी यदि मुख्य धारा में जोड़ने का मौका मिलता है तो वो भेदमूलक न्याय होगा और इसका विरोध हमें नहीं करना चाहिए। दूसरे शब्दों में आप इसे यूं समझ सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति की असाधारण योग्यता और परिश्रम के लिए देखिए कोई भी विशेष पुरस्कार केवल तभी न्यायसंगत होगा जब उसे समाज के कमजोर से कमजोर वर्ग का भी अधिक से अधिक भला हो। और इस शर्त के पूरी हो जाने के बाद प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत कुछ इफिशियंसी के पैरामीटर्स को लागू किया जाएगा। और जॉन रॉल्स ने जो न्याय का सिद्धांत दिया, देखिए उसको पुरस्कार का सिद्धांत नहीं मानते हुए उसने क्षतिपूर्ति का सिद्धांत कहा था, क्षतिपूर्ति का मूल्य कहा था। यहाँ पर एक कोटेशन मुझे याद आ रही है। देखिए जॉन रॉल्स का कहना था कि कोई भी जंजीर अपनी कमजोर कड़ी से ज्यादा मजबूत नहीं होती, इसलिए रॉल्स ने इसी आधार पर उपयोगितावाद का भी खंडन किया था जो अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख की बात करता है। देखिए भेदमूलक न्याय के बाद उसने बात की थी अवसरों की उचित समानता की, फेयर इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की। देखिए जॉन रॉल्स का मानना था कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने पर्सनालिटी के डेवलपमेंट के लिए उचित अवसर मिलने चाहिए, दिया जाना चाहिए उसको उचित अवसर। और जॉन रॉल्स के सिद्धांतों को यदि हम एक विशेष क्रम में रखने की कोशिश करें तो देखिए जो पहला सिद्धांत है, सिद्धांत एक को सिद्धांत दो से, यानी पहला सिद्धांत था समान स्वतंत्रता का सिद्धांत, उसे आप नंबर वन पे रखेंगे। उसके बाद सामाजिक और जो आर्थिक विषमताएं हैं उसे आप नंबर दो पे रख सकते हैं। और दो के अंतर्गत जो मैंने अभी जिक्र किया अवसरों की उचित समानता को, उसको भेदमूलक न्याय से प्राथमिकता दी जा सकती है यदि पर्टिकुलर कंडीशन यानी प्रेजेंट सिचुएशन में, प्रस्तुत स्थिति में इन सिद्धांतों का प्रयोग करने पे कोई परस्पर विरोधी विकल्प सामने आ जाए तो उनमें से उपयुक्त विकल्प का चयन निम्न नियमानुसार किया जाना चाहिए। देखिए, जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांत की क्रिटिसिज्म भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांत की आलोचना मार्क्सवादियों ने की है, स्वेच्छातंत्रवादियों ने भी की है और समुदायवादियों ने भी की है। मैंने पहले भी जिक्र किया था, मार्क्सवादी वे सभी विचारक जो पूंजीवादी व्यवस्था की आलोचना करते हैं और एक समाजवादी और साम्यवादी व्यवस्था की स्थापना की बात करते हैं, और इनका मानना है कि उत्पादन के समाज साधनों पर समाज का नियंत्रण होना चाहिए, राज्य का नियंत्रण होना चाहिए और ये किसी भी एक व्यक्ति के नियंत्रण में नहीं होना चाहिए, जिसमें कार्ल मार्क्स, फ्रेडरिक एंगल्स का नाम उल्लेखनीय है और भी कई नव मार्क्सवादी विचारक हैं। देखिए, मार्क्सवादियों में स्पेशली मिल्टन फिस्क और रिचर्ड मिलर, ये दो विचारकों का कहना था कि जॉन रॉल्स के न्याय के सिद्धांत में अनेक खामियां, अनेक कमजोरियों को गिनाया जा सकता है। जैसे जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत पूंजीपतियों के विशेष अधिकारों का संरक्षण देता है, पूंजीपतियों को विशेष प्रोटेक्शन देता है और इसमें राज्य का जो क्लास करेक्टर है, जो वर्गीय चरित्र है, उसको नकारने की, उसको नज़रअंदाज करने की कोशिश की जाती है। और ये बहुत सरलता से जॉन रॉल्स स्वीकार कर लेता है कि पूंजीपति एक हेल्दी स्पिरिट से, एक स्वस्थ भावना से, एक अच्छी भावना से ऊपर उठेंगे और आगे चल के कमज़ोर लोगों की भलाई के लिए काम करेंगे। ठीक इसी के साथ ही कुछ उदारवादी विचारक जिसमें बर्नार्ड क्रीक का नाम आता है और मैकफरसन ने भी रॉल्स के सिद्धांत को पूरी तरह से बुद्धि संगत यानी तर्क संगत और वैज्ञानिक नहीं माना। देखिए, मैकफरसन ने कहा था कि पूंजीवादी समाज में असमानता और विषमता दिखाई देती है और ये विषमता और असमानता हमेशा रहेगी, परंतु जॉन रॉल्स की इस बात की प्रशंसा की जानी चाहिए कि उसने उदारवाद में संशोधन की आवश्यकता महसूस की। समुदायवादियों ने रॉल्स के न्याय सिद्धांत की इसलिए आलोचना की क्योंकि उनका मानना था कि जॉन रॉल्स सामाजिक मूल्यों और मान्यताओं की उपेक्षा कर रहा है। देखिए, समुदायवादियों में माइकल वॉल्जर का कहना था कि रॉल्स का न्याय सिद्धांत सरल समानता पर आधारित है, बहुत ही सिंपल इक्वालिटी पर आधारित है, जबकि न्याय की स्थापना बहुत ही कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी पर, बहुत ही जटिल समानता पर ही हो सकती है। और इन सब के बावजूद हमें जॉन रॉल्स के सिद्धांत, देखिए मार्क्सवादियों ने आलोचना की, समुदायवादियों ने आलोचना की, इसके बावजूद जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांत का मूल्यांकन करते समय हमें तीन बातें बहुत ध्यान में रखना चाहिए। नंबर एक, जॉन रॉल्स ने कभी भी status quo position, he has never support the situation of status quo, उसने यथापूर्व स्थिति का कभी समर्थन नहीं किया, बल्कि उसने सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों में परिवर्तन की बात की, उसने सामाजिक न्याय की बात की, उसने भेदमूलक न्याय की बात की, उसने संरक्षणमूलक भेदभाव की बात की। और दूसरा, उसने एक ऐसी व्यवस्था का समर्थन किया जो पूंजीवादी होते हुए भी समाजवाद के आदर्शों से प्रभावित हो, पूंजीवादी होते हुए भी समाजवाद के आदर्शों को अनुपालन करे, अपने में समाहित करे। तीसरा, जॉन रॉल्स ने देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी का, जो संवैधानिक लोकतंत्र है, उसका बहुत ज़्यादा समर्थन किया था। संक्षेप में मैं ये बताना चाहता हूँ कि जॉन रॉल्स ने समाज में न्याय को किस प्रकार से स्थापित किया जाए, इसको लेकर के एक कल्पना की थी मूल स्थिति की, अज्ञान के पर्दे के पीछे बैठे हुए लोगों की, जो भावी समाज में न्याय किस रूप में आएगा उससे अनभिज्ञ थे, अनजान थे, पर वो सभी न्याय की स्थापना करना चाहते हैं। तो ऐसे में जॉन रॉल्स का कहना था कि सभी लोग न्याय के तीन मूलभूत सिद्धांतों को स्वीकार करेंगे सर्वसहमति के साथ, जिसमें पहला सिद्धांत होगा प्रिंसिपल ऑफ फेयर इक्वालिटी, समानता का सिद्धांत या समान स्वतंत्रता का सिद्धांत। दूसरा होगा principle of fair equality of opportunity, अवसरों की समानता का सिद्धांत। और तीसरे की बात उसने की थी डिफरेंस प्रिंसिपल, यानी भेदमूलक न्याय के सिद्धांत की, कि जब कभी भी समाज में न्याय बनाया जाए तो उसमें कमज़ोर लोगों को, हाशिए पे बैठे हुए लोगों के लिए यदि सरकार कोई पब्लिक पॉलिसी बनाती है, सार्वजनिक नीति बनाती है, तो सरकार की ऐसी सार्वजनिक नीति का समर्थन किया जा सकता है, क्योंकि उस भेद का, उस तर्कसंगत भेदभाव का एक आधार है। इसलिए अवसरों की समानता को स्वीकार करते हुए, समान स्वतंत्रता को लेते हुए हमें डिफरेंस प्रिंसिपल, भेदमूलक न्याय के सिद्धांत को भी स्वीकार करना होगा, तब जाके समाज में एक सही तरीके से शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय के माध्यम से न्याय की स्थापना हो सकती है। धन्यवाद।